हेलो एवरीवन, मैं हूं Preet and welcome back to my channel DressUp with Preet. आज की वीडियो जो है ना Meesho वेडिंग हॉल वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूं। आज की वीडियो में ना मैं कुछ आपसे वेडिंग अप्रोप्रिएट सिल्क साड़ीज़ जो है शेयर करने वाली हूँ। इन सबके लिंक्स जो है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ट्राई ऑन और प्राइस आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। कोई भी प्रोडक्ट आपको अच्छा लगता है तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। So let's get start. So जो फर्स्ट साड़ी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ वो मैंने ली है, ये बहुत ही सुंदर सी ग्रीन कलर के अंदर और साथ में इसके रेड कलर का Blouse आया है। फैब्रिक जो है ना इसका जॉर्जेट मटेरियल है, लेकिन अच्छी क्वालिटी का जॉर्जेट मटेरियल है। देखते हैं किस तरीके की ये साड़ी है और इसकी लुक जो है ना आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी किस तरीके की इसकी लुक है। पहले Blouse देख लेते हैं हम। Blouse पीस जो है ना इसका इस तरीके से रेड कलर के अंदर है, वही सेम फैब्रिक है जो आपका साड़ी का फैब्रिक है। इस तरीके का ये पूरा इसका Blouse है। मतलब आप Blouse पीस अच्छा है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब अगर आपको स्टिच करवाना है ना ये Blouse तो आप पहन सकते हैं। अदरवाइज़ आप इसके साथ पिंक Blouse भी पहन सकते हैं, आप इसके साथ ग्रीन गोल्डन भी पहन सकते हैं, ब्रोकेट के Blouse भी पहन सकते हैं। दोनों ही अच्छे लगेंगे, दोनों चल जाएंगे। देखते हैं किस तरीके की इसकी लुक है और किस तरीके की ये साड़ी है। इसके जो पल्ले के ऊपर जो है ना ऐसे टैसल्स की डिटेल दी हुई है, टैसल्स वाली लेस लगी हुई है। पूरी साड़ी जो है इस तरीके से है, पूरे पे बूटियां बनी हुई हैं। और इसका जो घेरा है ना उसके घेरे के जो नीचे से जो आपका बॉर्डर है इस तरीके से इसका बॉर्डर है और पूरे पे इस तरीके की ऐसे जो है बूटियां बनी हुई हैं। अच्छी लेंथ है इसकी, प्रॉपर इसकी लेंथ है जो आपकी साड़ी की साढ़े पाँच मीटर की होती है, प्रॉपर लेंथ दी गई है इसकी। फैब्रिक अच्छा है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। अलग से आपको कंट्रास्ट में Blouse दिया हुआ है। आप इसको बहुत ही सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर के ब्लाउजेस के साथ स्टाइल कर सकते हैं, पहनी हुई अच्छी लगेगी। और बेस्ट पार्ट is इसके यहाँ पे टैसल्स की डिटेल भी दे रखी है, मुझे अच्छी लगी है। मैं अगर ज़्यादा हैवी साड़ी, जैसे मैं आपको ज़्यादा ना हैवी हैवी साड़ीज़ पसंद नहीं है तो मुझे इस तरीके की साड़ी अच्छी लगती है। इसको आप छोटे मोटे फंक्शंस में, रेगुलर वियर में भी पहनना चाहते हैं तो पहन सकते हैं, आसपास जाने के लिए अच्छी लगेगी पहनी हुई। सो नेक्स्ट साड़ी जो है ये इस पिंक कलर के अंदर मैंने ली है। लीची सिल्क वाला इसका जो फैब्रिक है वो वाला फैब्रिक है। और देखते हैं किस तरीके की है, इसका Blouse कैसा है और ओवरऑल साड़ी की लुक कैसी है, चेक करते हैं। इस तरीके से जो है ना ये Blouse दिया गया है। ये आपका Blouse है, आपका पिंक शेड के अंदर, वही सेम कलर के अंदर Blouse है जिस कलर के अंदर आपकी साड़ी है। ओवरऑल सेम कलर की साड़ी है। ये इसका Blouse है और Blouse के अलावा जो है इसके अंदर ये आपकी पूरी साड़ी है। इस तरीके से इस पे बॉर्डर दिया हुआ है, ऊपर नीचे दोनों ऊपर नीचे जो है वो सेम बॉर्डर है। जैसा ऊपर बॉर्डर दिया हुआ है वैसे ही नीचे बॉर्डर दिया हुआ है। पूरे पे इस तरीके से बूटियां बनी हुई हैं।
फैब्रिक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है इसका और प्लेन कलर का, प्लेन सेम डिज़ाइन के अंदर प्लेन इसका Blouse है और इसका जो पल्ला है इस तरीके से इसका पल्ला दिया गया है। ये इसका पल्ला है पूरा, ठीक है। और ये पूरी साड़ी है और जो इसका Blouse है वो आपका प्लेन इस तरीके से, इस तरीके का आपको प्लेन Blouse दे रखा है और Blouse के ऊपर भी स्लीव्स के लिए ऐसे बॉर्डर दे रखा है। फैब्रिक अच्छा है, सॉफ्ट फैब्रिक है, आप ट्राई ऑन में देख लो पहनी हुई कैसी। अगली साड़ी जो है मैंने इस डार्क पर्पल शेड में ली है। इस तरीके की साड़ीज़ ना नाइट फंक्शंस के अंदर पहनी हुई बहुत अच्छी लगती है। अगेन सिल्क फैब्रिक के अंदर है। देखते हैं किस तरीके का इसका डिज़ाइन है, पल्ला कैसा है और Blouse कैसा है इसका। देखो ये इसका जो है पल्ला है, पूरे पल्ले पे इस तरीके से हैवी वर्क हो रखा है, हैवी जरी वर्क हो रखा है और पूरे के ऊपर इस तरीके से आपको बूटियाँ दे रखी हैं और बॉर्डर आपको दे रखा है इस तरीके से, इतना चौड़ा बॉर्डर ऊपर भी है और सेम बॉर्डर जो है इसके नीचे भी दिया हुआ है। जो इसका Blouse है ना, Blouse अगेन प्लेन Blouse है, इस तरीके से ये इसका Blouse है और Blouse के साथ अटैच्ड ये बॉर्डर दिया हुआ है जिसको आप स्लीव्स पे लगा सकते हैं, अपनी कमर पे लगवा सकते हैं, अच्छा लगेगा। प्लेन Blouse है, सेम जिस फैब्रिक के अंदर साड़ी है उसी फैब्रिक के अंदर आपका Blouse है। इसके ऊपर जो धागे का काम हो रखा है ना वो पीछे से इस तरीके से है और फ्रंट से इस तरीके का है ये। मतलब ओवरऑल लुक बहुत अच्छी आएगी इसकी ना, पहनेंगे आप इसको अच्छी सी ज्वेलरी के साथ स्टाइल करके पहनो, अच्छी लगेगी पहनी हुई, लुक भी अच्छी लगेगी। कलर भी बहुत वाइब्रेंट है सर आपका Weddings के अंदर, विंटर Weddings के अंदर तो वैसे ही बहुत अच्छा लगता है ये कलर पहना हुआ, तो ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट साड़ी जो है वो मैंने ये ली है रेड एंड गोल्डन कलर के अंदर। बहुत ही वर्सेटाइल साड़ी है, कभी भी आउट ऑफ फैशन नहीं जाता ये कलर। आप इसको जब मर्जी पहन लो, हमेशा पहना हुआ बहुत सुंदर लगता है। मैंने ये साड़ी ना किसी और के पास भी देखी है अपनी फैमिली में, I guess मुझे याद नहीं आ रहा, बट मैंने देखी है। Blouse जो है ना इसका पूरा इस तरीके से प्रॉपर सिल्क वाला Blouse है आपका, ये इसका Blouse है। पूरी साड़ी जो है आपकी गोल्डन कलर की साड़ी है, नीचे जो है रेड कलर का बॉर्डर दिया हुआ है इस तरीके से, गोल्डन एंड बेज कलर की साड़ी है, पूरे इस तरीके से इस पर काम दिया गया है। फैब्रिक इसका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, इस तरीके से पूरे पे काम दिया हुआ है। जो इसका आपका पल्ला है ना वो रेड कलर का पल, घेरा पल्ला है आपका, ये इसका पल्ला है, पल्ले पे भी सेम काम हो रखा है। बस आपको पीको तो देखो करवानी पड़ेगी साइडों से ना, पीको करवा लेंगे तो अच्छी सी फिनिशिंग आ जाएगी। बस ये ना यहाँ पे थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा है, आप इसको कटवा के साइड पे बॉर्डर अच्छे से पीको करवा लेना, बहुत प्यारी लुक आएगी इसकी। इस तरीके की ये साड़ी है रेड एंड गोल्डन शेड के अंदर। कपड़ा बहुत सॉफ्ट है, बहुत डिसेंट है, पहनी हुई बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इसको गोल्डन ज्वेलरी के साथ स्टाइल करके पहन लो, कंट्रास्ट में पहनना है आपको कलर तो आप इसके साथ रेड पर्ल्स का कुछ पहन सकते हैं, वो भी अच्छा लगेगा। So yes, this is the next piece. बहुत सुंदर है, फैब्रिक बहुत अच्छा है, बहुत सॉफ्ट है, हार्श ऑन स्किन नहीं है। ट्राई ऑन में देख लो किस तरीके की लग रही है। अगली साड़ी जो मैंने ली है ना, वो मैंने ब्लैक एंड सिल्वर में ली है। मुझे पता नहीं क्यों ये कलर और साड़ी बहुत अच्छी लग रही थी देखने में ना, तो मैंने इसलिए ऑर्डर कर ली। देखते हैं किस तरीके की है ये ओपन करके। ये मैं ओवरऑल साड़ी जो है बहुत अच्छी लगी है मुझे। ये पल्ला जो है ना इसका इस तरीके का पल्ला है, साइड पे ऐसे टैसल्स की डिटेल दे रखी है। ये आपका पूरा पल्ला है silver red and black shade के अंदर। पूरी साड़ी के ऊपर इस तरीके से बूटी वर्क हो रखा है, मोर बने हुए हैं इसके ऊपर ना, और इस तरीके का इसका बॉर्डर है, ऊपर भी नीचे दोनों सेम बॉर्डर दिया हुआ है। इस तरीके की ये साड़ी है पूरी ओवरऑल। फैब्रिक इसका भी अगेन बहुत सॉफ्ट है, हार्श ऑन स्किन नहीं है, अच्छा फैब्रिक है। मतलब मैंने जितनी भी साड़ीज़ ऑर्डर करी है ना, मेरे को बहुत अच्छा फैब्रिक लगा है इन सब का, बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर है। और इसका जो Blouse दिया हुआ है इस तरीके से रेड कलर का Blouse है, सेम उसी फैब्रिक में जिस फैब्रिक में साड़ी है, और पूरे Blouse के ऊपर जो है आपका बूटी वर्क दे रखा है, सेम जो आपकी साड़ी पे दे रखा है। तो यस, क्वालिटी अच्छी है। आप इसको ना रेड कलर के Blouse के साथ पहन सकते हैं, प्लेन Blouse के साथ, अगर आपको ये स्टिच नहीं करवाना। अदरवाइज जितने भी ब्लाउजेस इन साड़ीज़ में आए हैं ना, सबके Blouse की क्वालिटी अच्छी है, मतलब आप सबको ही स्टिच करवा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी बेकार क्वालिटी के अंदर है, क्योंकि सेम वही क्वालिटी के अंदर Blouse है जिन जिन फैब्रिक के अंदर, जिस क्वालिटी के अंदर आपकी साड़ी दी हुई है। तो चलिए नेक्स्ट साड़ी देखते हैं कौन सी है। नेक्स्ट साड़ी जो मैंने ली है ना, अगेन पर्पल एंड गोल्डन में ली है, बट येस इसका जो पर्पल है और पुरानी वाली पर्पल वाली साड़ी जो था, दोनों का कलर में बहुत डिफरेंस है। वो थोड़े डार्कर शेड में है, मतलब उसमें ब्लैक हल्का ब्लैकिश टोन होता है ना जो पर्पल वाला, वो वाला है। ये पिंकिश टोन के अंदर है पर्पल शेड। देखते हैं किस तरीके की है ये। पहले इसका पल्ला देख लेते हैं हम, पल्ला कैसा है, क्योंकि पहले पल्ला ही खुला है तो मैं पल्ला ही दिखा देती हूँ। ये इसका पल्ला है, पूरे पल्ले पे जो है ना इस तरीके से काम हो रखा है, हैवी वर्क, हैवी आपका जो है पल्ला है। पूरी साड़ी पे जो है इस तरीके से बूटी वर्क हो रखा है, गोल्डन कलर के अंदर बूटियाँ बनी हुई हैं। और इसका जो Blouse पीस है ना, प्लेन Blouse पीस है, और साथ में जो है इस तरीके से बॉर्डर दिया गया है। जिस फैब्रिक के अंदर आपकी साड़ी है सेम उसी फैब्रिक में है। इसके ऊपर ना यहाँ पे बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सेल्फ प्रिंट दे रखा है। अच्छी साड़ी है, क्वालिटी साड़ी की अच्छी है, मुझे तो देखने में भी अच्छी लगी, पहनने में भी अच्छी लगी, और उसका फैब्रिक भी अच्छा लग रहा है। तो ये सब बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। मतलब जितनी भी साड़ीज़ मैंने आज आपसे शेयर करी है ना, मुझे सारी ही साड़ीज़ की क्वालिटी, लुक, फैब्रिक सब कुछ बहुत अच्छा लगा है। टेन ऑन टेन है सारी साड़ीज़, बेस्ट साड़ीज़ हैं, आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए लास्ट साड़ी देखते हैं कौन सी मंगवाई। लास्ट साड़ी जो मैंने ली है, मैंने ये ब्लू एंड पिंक शेड के अंदर ली है।
ज़्यादा महंगी इनमें से कोई भी साड़ी ना ज़्यादा महंगी नहीं है, सब बहुत ही अफोर्डेबल रेंज के अंदर मैंने ली है, क्योंकि अफोर्डेबल रेंज के अंदर साड़ीज़ ना, साड़ीज़ का क्या होता है कि बहुत ज़्यादा महंगी ले लो ना तो आप उनको रिपीट तो वैसे भी बहुत बार नहीं करते, फिर वो रखी रह जाती हैं। तो अगर आप बजट फ्रेंडली साड़ीज़ ढूंढ रहे हैं तो आप इन साड़ीज़ को ज़रूर चेकआउट और ट्राई कर सकते हैं। पल्ला देख लेते हैं पहले किस तरीके का है। ये इसका पल्ला है पिंक कलर के अंदर, पूरे पल्ले पे इस तरीके से बूटी वर्क हो रखा है। बाकी साड़ी जो है इसकी और इसका Blouse देख लेते हैं पहले। इस तरीके का पिंक कलर का सेल्फ बूटियों वाला जो है इसका Blouse है और Blouse के यहाँ पे आपको बॉर्डर भी दे रखा है। साड़ी अगर मैं दिखाऊं आपको तो ओवरऑल पूरी ब्लू कलर के अंदर साड़ी है ये। इस तरीके से पूरी साड़ी पे जो है काम हो रखा है कॉपर कलर के अंदर, ब्लू के ऊपर कॉपर काम है, गोल्डन नहीं है ये, ये ना कॉपर कलर है इस तरीके से। फैब्रिक बहुत अच्छा है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। आप ट्राई ऑन में देख लो किस तरीके की लग रही है। सो येस, ये थी आज की सारी साड़ीज़। आई होप आपको वीडियो और प्रोडक्ट्स अच्छे लगे हो। अच्छे लगे हो तो वीडियो को थम्स अप ज़रूर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही था। बहुत ही जल्द हम फिर से मिलेंगे एक और नई वीडियो में। जब तक के लिए stay happy, stay safe, bye bye.